कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में शिक्षक और चौकीदार के लिए जो वैकेंसी निकली है वह आपने देखा है क्या? अगर नहीं देखा तो हम आपको दिखा देते हैं और इसे देखने के बाद आपका भी सिर घूम जाएगा। क्या कुछ पूरा वाकया है, हम आपको बता देते हैं। नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। दरअसल कस्तूरबा गांधी बालिका school का एक विज्ञापन सोशल मीडिया पर बड़े ही तेजी से Viral हो रहा है। इसमें टीचर और चौकीदार की नौकरी के लिए आवेदन मांगे गए हैं। नौकरी के अखबार में दिए गए इस विज्ञापन में कुछ ऐसा है जिसने सबका ध्यान अपनी ओर खींचा है और यह एड सोशल मीडिया में काफी ज्यादा Viral हुई है। विज्ञापन के Viral होने के पीछे की वजह है इसमें लिखी गई सैलरी। जी हाँ, एड के मुताबिक पार्ट टाइम टीचर की सैलरी चौकीदार से कम होगी। जी हाँ, आपने सही सुना। आप उस विज्ञापन को अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। विज्ञापन के मुताबिक school में पार्ट टाइम शिक्षक और एक चौकीदार के लिए आवेदन मांगे गए हैं। पार्ट टाइम टीचर की योग्यता बीएससी, एमएससी और बीएड के साथ टेट पास रखी गई है, जबकि चौकीदार की शैक्षणिक योग्यता 10वीं पास है। पार्ट टाइम टीचर को प्रति माह आठ हजार चार सौ पचास रुपए सैलरी मिलेगी, तो वहीं चौकीदार को दस हजार छह सौ तीस रुपए वेतन दिया जाएगा। ऐसे में यह काफी रोचक है कि चौकीदार को टीचर से अधिक सैलरी मिलेगी। इसी पर अब लोग सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि अब शिक्षक बनिएगा या चौकीदार, ये आप तय कर लीजिए भैया। विज्ञापन में यह भी बताया गया है कि दोनों पदों के लिए साक्षात्कार 20 अक्टूबर 2024 को एसडीएम कार्यालय भरमौर में होंगे। दोनों पदों पर आवेदन के लिए शैक्षणिक और उम्र के अलावा कुछ शर्तें भी है, यानी आवेदक बीपीएल परिवार से है तो उसे इसका सर्टिफिकेट देना होगा। इन दोनों पदों पर एसएमसी यानी कि school प्रबंधन समिति के जरिए भर्ती की जाएगी। बता दें कि बिहार शिक्षक मंच के सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए इस विज्ञापन को शेयर किया गया है। अब आपको बता देते हैं कि आखिरकार यह पूरा मामला है कहां का। तो आपको बता दें कि यह मामला himachalpradesh के चंबा जिले में कस्तूरबा गांधी बालिका school से जुड़ा है।
himachalpradesh में शिक्षा विभाग के तहत आने वाली इन भर्तियों को लेकर सोशल मीडिया पर लोग चुटकी ले रहे हैं। इस पोस्ट के Viral होने के बाद लोग सोशल मीडिया पर सरकार और school प्रबंधन की आलोचना करते नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों ने तो मजाकिया लहजे में टीचर की बजाय चौकीदार की नौकरी को सही बताया है। वहीं कुछ लोगों ने इसे पढ़े लिखे युवाओं के साथ मजाक बताकर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि बीएससी, एमएससी और बीएड क्वालिफाई करने के बाद युवाओं के साथ ऐसा मजाक हो रहा है। वह कह रहे हैं कि पढ़ाई करने का कोई फायदा नहीं है। तो ऐसे में जिस तरह से यह विज्ञापन सामने आया है तो यह लगातार चर्चे में बना हुआ है और इसके साथ ही साथ लोगों की ओर से प्रतिक्रियाएं भी लगातार सामने आ रही है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।